जहन नमस्कार दोस्तों मैं विराट चोदरी श्वागता आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज क्या वीडियो इसमें आप एंड तक जरूर बने रहें क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्पून वीडियो जितने भी लोग फिजिकली फिट नहीं उनके लिए उनके लिए भी और जो तैयारी कर रहें आने वाले बेश की उनके भी लिए आपको पता कि सेरपेप में हेड कॉंस्टेबल मिनिस्टेल की जो वेकेंस ही आने वाली है तो यह पूरा का पूरा वीडियो उसी के बारे में कि कब वह वेकेंस ही आरी कब उसका एक्जाम होगा और क्या-क्या उसका सेलेबस होगा अगर आप भी किसी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही जरूरी वीडियो एंड तक जरूर बने रहे हैं क्योंकि आपके जो इस बार का जो पेटरन रहे गा तो थोड़ा ता अलग है पिसले कुछ एक्जामों से इस में कुछ खास बात क्या-क्या रहेगी इसके बारे में साथ इसकी जो पूरी डिटेल है उसके बारे में बात करने वालें दोस्तों तो वीडियो में आप एंड तक जरूर बने रही है अब बात करते हैं कि जो CRPF में Head Constable Minister की जो आने वाली है तो इस वेकेंसी का जो सहले बस जो पेटरन हो क्या होता सबसे पहले इसमें होता दोस्तों फिजिकल कि र liner जूति आपका च्छेस्ट में रॉनिंग नहीं होती है तो यह उनके लिए बहुत अचाहिए जिनका फिजीकली इस्ट्रोंग नहीं है ज्यादा क्योंकि हाइट वेड़ चेस्ट ज्यादा मतलब आर्मी की तरह चेक नहीं होता है जिसका अगर नोर्मल भी फिजीकल है तो वह भी फाइट कार सकता है इसमें कोई बना मतलब प पर ख्रिया होती है तो आपको मैं बता दूँ इसकी जो हाइट रहने वाली है वह रहती है 165 सेमी और लड़कों के लिए 165 सेमी लड़कों के लिए 165 सेमी साथ में अगर वह स्ट के टेगरी से उसके लिए 162 सेमी और कुछ विशेस राज्य जैसे मानिपूर मेगाले अनु के लिए 77 to 82 और स्ट के लिए 77 to 81 sorry 76 to 81 तो मतलब फिजिकली और चेस्ट का भी क्राइटेरिया ज्यादा नहीं है तो यह फेज आप पास कर सकते हो इसके पास करने के बाद में फिर आता इसका रेटन एक्जाम रेटन एक्जाम में इसके 225 मार का क्यूशन पिपर होता दोस्त पचास का रिजिनिंग पचास का इंगलिज और हिंदी ओफिनल रहता है जो आप चुनना चाहो उसके बाद में 25 नमर का रता है रिटन एक जाम उसमें आपको लिखना पड़ता है एक पेरेग्रा तो दोस्तों वह पेरेग्राप जो राइटिंग उसमें आपका एक का ल्धोन का रूदी होता है उसी दो गंटे के वह थी पर टक रख दो रहाा है इस परकार से उसका पेपर होता है दोस्तों कि दोसुपच्छीस मार का Also होता है उ this 듣 सए इसके अलावा इनका जो लेवल होता है उजदा हाई लेवल नहीं होता है इजी लेवल होता है दोस्तों कि अगर आप आसानी से इसको फाइट कर सकते हो को बड़ा भारी हो नहीं है अगर आप 12 पास हो तो यह एक्जाम में इलिजिबल हो दोस्तों 225 मार का एक्यूशन पेपर और द्राइगंटे का समय आपके लिए सफिशेंट है अगर आप तैयारी करो किसी भी एक्जाम की तो इसकी तैयारी जरूर एड कर लीजिए दोस्तों क्योंकि बहुत ही शांदार वेकेंस ही है इसके बाद में फिर अगला जो आपका होता है इसके बाद में रेटने एक्ज फ़र लिखने और इसमें एक मिनिट में आपको 35 नंबर लाने पढ़ेंगे और यगर आप ऐसी के टेगरीस है तो आपको 30% नमर लाने अनवारे है तब आप अगले फेस के लिए एंट्री कर सकते हो तो मतलब typing test के लिए eligible रहते हो अगर उसमें इतने नमबर नहीं कर पाते हैं मतलब 80 नमबर हो गया obc general के लिए 225 में से 80 नमबर आपके हैं कम से कम तब आप इस टेस्ट के लिए इलिजिबल है नहीं तो नहीं और अगर आप स्टी से हैं तो आपको कम से कम सतर नंबर लाने पड़ेंगे अगर आपको लगेगा कि आपको अच्छा है तो एक महिने में दो महिने में आपकी इंग्लीज में 35 वर्ड पर मिनिट आपकी स्पीड आ जाएगी आप कीबोर्ड लेके जब टाइप करना लगोगे आप मोबाई से भी टाइप कर सकते हो आज करकार के कीबोर्ड आते हैं जिस टाइपिंग शिख जो इसलिए वेकेंसी में आप हंडेड परसेंट ट्राइए करना क्योंकि बहुत अच्छी वेकेंसी और इसका जो जोब माना जाता है वह भी आपको बिल्कुल यह मान के चलिए फोर्स का जोब है लेकिन बिल्कुल शिविलियन के तरह जोब है ओपीस मे बिल्कुल श्यांदर आप सुबर 9 बजे से चाह बजे तक ओपीस में फिर उसके बाद में आप घर तो आपका कहीं पर बीट्रांसफर कई किसी बीजगा अगर आप डूटी करते हो साथ में इसका एक फाइदा हो रहे है कि अगर आप मानलो किसी भी जहां डूटी करते हो व पूरा पूरा रिस्क लाउंस मिलता है तो मतलब बहुत इस्यांदार पोश्ट अगर आप तयारी करें तो जरूर तयारी करना इसकी और अलग से सेलेवस को सहनी सेलेवस में ने बता दिया यह टेस्ट फाइट करने के बाद में फिर होता आपका मेडिकल लास्ट पेज में तो मेडिकल इसका ज्यदा मतलब आर्मी के तरह ठाफ हनी होता जैसे ऐसे जीडी का मेडिकल होता उसी परकार सा नॉर्मल सा मेडिकल होता इसमें आइज वाइस बीच मतलब की जो आइज वाइस की जो केटेगरी है या आँख है कलर विजन है अगर वैसी कोई प्रोब्लम है तो मतलब बहुत एच्छी वेकेंसी है इसमें आट सो पिच्चेतर पोस्ट के वेकेंसी है और इसका चांस है कि यह फरवरी के इसकी नोटिपिकेशन आजाए और आपके फॉरम बढ़ना सुरू हो जाए मार्च एक से पहले-पहले ऐसा बताए जारा कि एक मार्च से पहले- दो लोग ऐसे जीडी में अभी रह गए तो उनके लिए भी बहुत एच्छी वेकेंसी है दोस्तों आप यहसा मुखा आपको फिर दुबारा नहीं मिलेगा बहुत एच्छी वेकेंसी आप 100% ट्राय करना क्योंकि आपके तैयारी बहुत अच्छी है और पहली बार तैयरी कर सब्सक्राइब करना दोस्तों इस वेकेंसी में क्योंकि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगी